दोस्तो भूख ना लगना, गर्मियों की मेन समस्या होती है, कई लोगों की गर्मियों में भूख खतम हो जाती है, भूख खतम होने का साप साप मतलब यही होता दोस्तो कि जो हमने पहले खाया पिया है, वो डाइजेस्ट नहीं हुआ, वो हजम नहीं हुआ, जिसके कारण हमे सारी बिमारियां आ जाती हैं आज मैं ऐसी होम रेमेडी ले के आई हूँ जो पहली बार में ही आपको आराम महसूस कराएगी पेट से समंदित है जितने भी बिमारी मैंने अभी गिनी इन सब को खतम कर देगी और अगर आप इसे दो दिन पीते हैं तो 100% आप ठीक हो जाएगे अच्छी भूख लगेगी अच्छा डाइजेशन सिस्टम हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा तो फिर चलिए शुरू करते हैं सभी को नमस्ते दोस्तों कैसे हैं आप सब आए हैं कीचन साला में और कीचन साला में आपका पहुत पहुत स्वागत है किसी बरतन में हम एक कप प लेना इसमें डालेंगे ये दो छोटी हरी इलाइची तोड़के डालेंगे अगर इलाइची ज्यादा छोटी हैं तो आप तीन भी ले सकते हैं इलाइची क्या करती हैं हमारे डाइजेशन सिस्टम को इंप्रू करती हैं जिन लोगों को दूद हजम नहीं होता वो भी के उबाल के तब पीएं तो दूद भी हजम हो जाएगा इसको हम एक दो मिनिट उबालेंगे जब तक ये इलायची फूल के मोटी मोटी हो जाएंगी और ये देखिए ये इलायची अच्छी मोटी हो गई है तो अब हम इसमें आदा निमू का रस डालेंगे ये एक कप पानी ह अगर आपने एक गिलास पानी लिया है तो आप एक निमू का रस डालेंगे और ये हमारी होमरेमीडी बनके अब तयार हो गई है इसको चान लेते हैं इसको आप गरम गरम हिं पीएं या ठंडा करके पीएं इससे कोई फरक नहीं पड़ता दोस्तो बस आपने ये पीना है औ और अगर आपको बद अजमी है, बूख नहीं लगती, पेट से समंधित कोई भी समस्या है, तो आप इसे दो-तीन दिन सुबह से आम दोनों टाइम पी लीजिए, बिल्कुल ठीक हो जाओगी, पहली बार में ही आपको पता चल जाएगा, पहली बार में ही आराम मैसूस होगा बहुत इजी होम रेमेडी हैं, हम इसे अपने घर में 10-12 साल से यूज़ कर रहे हैं, 100% एफेक्टिव है, यूज़ करके जरूर देखना, और अगर आपको आज की ये होम रेमेडी पसंद आई हो, तो एक लाइक जरूर करना, और अगर आप चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सबस्क्राइब करना, बिलकुल मत बूलना, साथ में जो बेल वाला बटन है ना, आइकन है, उसे भी दबा देना, ताकि नई वीडियो का नोटिपकेशन आपको सबसे पहले मिली, फिर मिलते हैं इसी तरह की यूज़फूल हॉम रेमेडी के साथ, तब तक के लिए टेक केर बाइ-बाइ, थैंक यू